बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के पार्ट में हम देखने वाले हैं कुछ की टर्म्स जो Neural Network को जब हम बना रहे होते हैं tensorflow की लाइब्रेरी के साथ, तो उसमें कौन कौन सी चीज़ों को मद्देनजर रखना है, ठीक है। ख़ास तौर पे कितने नंबर ऑफ Neurons होने चाहिए एक layer में, इनपुट में, आउटपुट layer में। और फिर हम तीन किस्म की हमारे पास चीज़ें आती हैं जिसको हमने मद्देनजर रखना है। फिर एक क्वेश्चन आया था पिछले लेक्चर के अंदर कि वर्बोस क्या होता है, बैच साइज क्या होता है, और इस तरह की और भी काफ़ी चीज़ें हैं जो एक Neural Network के अंदर हमने मद्देनजर रखनी होती हैं। मैं सभी को बारी बारी आपको बताता हूँ, तो ये वीडियो और ये लेक्चर थोड़ा सा शॉर्ट होगा। इसके बाद फिर एक हम एक क्वेश्चन को डील करेंगे and then we will move forward. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये वही स्ट्रक्चर है Neural Network की जो हमने पिछली वीडियो में बनाई थी। मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले आपने इंपोर्ट लाइब्रेरीज रखनी है, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा। डेटा सेट आ गया, फिर हमने साइकिट लर्न की लाइब्रेरीज कर ली, फिर टिप्स के डेटा को लोड किया और हमने फिर प्री प्रोसेस किया डेटा को, यानी कि जो कैटेगोरिकल वेरिएबल थे इन्हें हमने कर दिया न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट। फिर हमने टिप के डेटा को भी हमने एक बुलियन ऑपरेटर यानी कि बाइनरी ऑपरेटर में कन्वर्ट कर दिया कि टिप अगर दो से ज्यादा है उसे ट्रू कर दो, अगर दो से कम है उसे फॉल्स कर दो। And then we used x as all the columns other than tip, y as all the column other than, uh, with um, only tip column other, जो दूसरे कॉलम से वो हमने निकाल दिया y के अंदर। तो हमारे पास फिर बाद हमने x को स्केल कर लिया and then train test split किया। यहाँ पे मसला आता है कि आपने कितने Neurons को रखना है। तो एक हार्ड एंड फास्ट रूल है जो अक्सर deep learning के ऊपर लोग यूज करते हैं, जितने आपके नंबर ऑफ फीचर्स हैं उतने आपके यहाँ पे नंबर ऑफ Neurons होने चाहिए, ठीक है। इससे कम तो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। मतलब ये कि अगर मेरे पास जो शेप है इस डेटा की वो सिक्स है एक्स की, तो मेरे फीचर्स हुए सिक्स, मैंने सिक्स से कम नहीं रखने। अब अक्सर रिसर्च के अंदर यह भी बोला जाता है कि सिक्स से ज्यादा या मल्टीपल ऑफ सिक्स आप रख सकते हैं, बट ऑफ कोर्स छह आप रख लें तो दैट्स फाइन, ठीक है। अगली बात पे चलते हैं, आउटपुट layer के अंदर कितने Neurons होने चाहिए। आउटपुट लेयर्स के अंदर अगर आप रिग्रेशन प्रॉब्लम कर रहे हैं सिर्फ एक neuron होगा, because you are going to predict one continuous value या discrete value, whatever is there, one value को आप प्रेडिक्ट करने वाले हैं। जो मैंने आपको पहले बात बताई ना कि एक्टिवेशन फंक्शन तो है ही नहीं है, तो एक हो। फिर दूसरी कैटेगरी आती है आपकी क्लासिफिकेशन की, स्टार्टिंग फ्रॉम बाइनरी क्लासिफिकेशन। जब आप सिग्मॉइड फंक्शन यूज कर रहे हैं या बाइनरी क्लासिफिकेशन को कर रहे हैं तब भी आप एक neuron रखेंगे, क्योंकि या तो उसमें वैल्यू आएगी ट्रू की या फॉल्स की आएगी, ठीक है, एक ही के अंदर। सही हो गया। तो उस हिसाब के आपका वो neuron एक्टिवेट हो जाता है। तीसरी चीज आपके पास होती है मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन, छह क्लासेस, सात classes, दस classes, so on and so forth. More than two classes जब भी आप क्लासिफाई करेंगे, you have to define the number of neurons which are given in the unique values of that output feature, output label. यानी कि अगर मेरे पास पांच क्लासेस हैं तो मैं पांच neuron बनाऊंगा और उसके लिए एक्टिवेशन फंक्शन भी डिफरेंट होगा। ठीक हो गया। तो ये एक छोटी सी टर्म्स हैं जो आपको मद्देनजर रखनी है। अक्सर औकात आप देखेंगे यहाँ पे बत्तीस का मल्टीपल होता है, यहाँ पे सोलह का होता है, and so on and so forth. तो यूजुअली क्या है, वो मल्टीपल्स आपको दिए जरूर गए होते हैं और उससे फर्क भी पड़ता है अक्सर औकात, बट वो मिनिमम जो है आपके नंबर ऑफ फीचर्स पे डिपेंड करता है। इसका मतलब क्या है कि number of neurons are directly proportional to the high dimension of the data. जितना डेटा ज्यादा हाई डायमेंशन का है उतने नंबर ऑफ neurons ज्यादा होंगे। और number of hidden layers and the neurons in the hidden layers also depends on the number of features. ठीक है, तो ये बात अपने माइंड में रखिएगा कि जब फीचर्स बहुत ज्यादा होंगे then we will also create multiple hidden layers या one layer with more neurons. Later on मैं इसको बड़ी डिटेल में आपको बताऊंगा। तो तीन कैटेगरीज, कॉन्टिन्यूस को प्रिडिक्ट करना है, रिग्रेशन की प्रॉब्लम है तो एक neuron आउटपुट में होगा, बाइनरी करना है तब भी एक neuron, मल्टी क्लास करना है तो जितनी क्लासेस है उतने neurons यहाँ पे, राइट। उससे ज्यादा कर सकते हैं आप, कम नहीं कर सकते, क्योंकि जब ज्यादा करेंगे ना, नौ क्लासेस है, नौ को प्रेडिक्ट करना है, नौ से ज्यादा करेंगे ना तो नौ पे बात ही खत्म हो जानी, अगले बेशक सौ हो, आगे चलना ही कुछ नहीं है वहां पे, कैलकुलेशन ही नौ तक रहनी है। नौ से कम होंगे तो वो एरर आएगी आपको कि आपने एक क्लास मिस कर दिया। फिर हमारे पास यहां पे बैच साइज की बात हुई। बैच साइज डिक्टेट्स या बताता है कि आपने एक इटरेशन यानी कि पूरी इटरेशन के अंदर कितने नंबर ऑफ सैंपल्स को प्रोसेस करना है। ठीक है, बैच साइज हमें वो इंडिकेशन देता है। अब अक्सर औकात ये जो बैच साइज होता है ये प्रोपिगेट करता है नंबर ऑफ सैंपल्स को। अगर फीचर्स के अंदर आपके पास सैंपल्स हैं टोटल फॉर एग्जांपल लगा लो कि सौ, तो बैच साइज आपने बत्तीस रखा है, उसमें से बत्तीस एक दफा प्रोपिगेट होंगे एक इटरेशन में, फिर दूसरी इटरेशन में और होंगे, फिर तीसरी इटरेशन में और होंगे, चौथी में और होंगे, पांचवी में और होंगे, so on and so forth. तो इस तरीके से ये प्रोपेगेशन चलती है। अब अगर आप बैच साइज को बहुत कम रख देंगे तो वो ट्रेनिंग प्रोसेस तो इम्प्रूव होगा, तेज होगा, बट आपकी जो एक्यूरेसी है वो कम हो जाएगी। अगर ज्यादा रख देंगे तो ट्रेनिंग प्रोसेस डिले होगा और आपकी एक्यूरेसी जो वो अच्छी तो आ जाएगी, लेकिन आपके पास जो ओवरफिटिंग होने के चांसेस हैं। ठीक है, इसको अभी हम देखते हैं। यहां पे मैंने रखा है जी बैच साइज थर्टी टू।
लेट्स स्टार्ट दिस। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। बैच साइज मैंने रखा 32, तो मेरे पास टोटल आप कह लें कि यहाँ पे 58 सेकंड ये हो गए, 1 मिनट 30 सेकंड ऑलमोस्ट, यस, ये टाइम मेरे पास इतना आया है, 1 मिनट 11 11 11 10 10 58 58, समथिंग लाइक दैट। इसी को मैं करता हूँ 8, बिल्कुल ही मिली सेकंड्स में टाइम चला गया हर इटरेशन का। इसको मैं करता हूँ 64। बाय द वे आप टाइम कैलकुलेट भी कर सकते हैं अपनी इंफॉर्मेशन का, सो डोंट वरी, वो हमारे पास परसेंट टाइम की एक कमांड होती है, we can also use that. तो यहाँ पे हमारे पास टाइम जो है चेंज होता जाएगा। ये आप अगर इपॉक्स बहुत ज्यादा रखेंगे so it will change really differently. Second हमारे पास एक और क्वेश्चन था, by the way batch size का मतलब एक इटरेशन में कितने नंबर ऑफ सैंपल्स को प्रोसेस करना है। सेकंड वर्बोस का, इसकी 3 वैल्यूज होती हैं जो वर्बोस की, 0 1 2। चेक कीजिएगा, मैंने 1 दी थी तो कुछ इस तरीके से इंफॉर्मेशन आ रही है, ठीक है। 0 देता हूं, मेरे पास सिर्फ और सिर्फ ये वाली वैल्यू आई है, लास्ट वाली। ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में वर्बोस को बोलते हैं कि आप कितनी इंफॉर्मेशन की आउटपुट यहाँ पे प्रिंट करना चाहते हैं। मैं यहाँ पे 2 लिखता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे जो आउटपुट आ रही है वो डिफरेंट वे में आ रही है, उसकी जो वैल्यूज है वो डिफरेंट तरीके से प्रिंट हो रही है। तो अक्सर औकात आप 1 लिखते हैं ताकि आपको प्रोसेस चलता हुआ भी नजर आए, उस प्रोसेस के कितने टाइम हुए वो भी नजर आए, अगर आप स्टेप देखना चाहते हैं वो भी आए, लॉस एंड एक्यूरेसी वो भी आए। तो इस वजह से वर्बोस को यहाँ पे 1 रखा गया था। ठीक हो गया। ये थोड़ी थोड़ी सी कुछ टिप्स हैं जो आपको मैं पिछले लेक्चर में बताना चाह रहा था, बट इट्स बेटर कि यहाँ पे हमने देख ली। अब इसके अलावा हम अगले लेक्चर पे मूव करते हैं।